दोस्तों, अभी हाल ही में आप लोगों ने जोरों जोरों शोरों से एक खबर सुनी होगी। ऐसा प्रचारित किया जा रहा है कि मिस्र में यानी कि इजिप्ट में एक Buddha की स्टैचू मिली है और वो स्टैचू तकरीबन 71 सेंटीमीटर लंबी है और Buddha जो हैं उनका पैर जो है कमल के फूल पे है, जो कि अक्सर यहाँ देखा जाता है। फिर ये भी उसमें बताया जा रहा है कि उनका जो दाहिना हाथ है और दाहिना जो पैर है वो तोड़ दिया गया है, वो टूटा हुआ है। तो ये अभी ज़ोरों शोरों से प्रचार चल रहा है। अब इसमें कितनी सच्चाई है, तो चूँकि सारे न्यूज़ मीडिया ये सब बता रहे हैं, चूँकि Buddha का इजिप्ट में ऐसा मिला है तो ऑफ कोर्स बात तो सही ही है। लेकिन होता क्या है कि विदेशों में जब भी कोई खबर आती है किसी भी तरह से जो भारत से रिलेटेड हो, तो आप जानते हैं कि जो एंशिएंट भारत रहा है वो श्रमण कल्चर रहा है। यहाँ पे बौद्ध बौद्ध का आज भी ज़मीन खोदने पर Buddha ही Buddha मिलते हैं। तो चूँकि Buddha को विश्वगुरु कहा गया, विदेशों से छात्र भारत में पढ़ने आते थे, ये सारे सबूत मिलते हैं। तो जब भी जब सबूत मिलते हैं विदेशों में तो पूरी दुनिया में इस बात का क्रेडिट जाना चाहिए कि हाँ, Buddha और जो Buddha के फॉलोअर थे उन्होंने इतनी बड़ी दुनिया में महारत हासिल की थी। पर आज चूँकि जो लोग भारत में अभी कब्जा किए हुए हैं, या हम यूँ कहें कि भारत में आज का जो ट्रेडिशन है उसमें Buddha को लोग सिर्फ एक फैशन के रूप में हल्का-फुल्का इस्तेमाल करते हैं और कभी-कभी तो गाली-गलौज करते हैं। बेसिकली जो ब्राह्मणिकल सिस्टम यहाँ पे कब्जा किए हुए हैं वो अपनी पवित्र किताब रामायण मानता है और रामायण में राम को नायक बनाते बनाते उसी में Buddha को गाली देना शुरू कर देता है। इसी तरह पुराणों में Buddha को गाली दी जाती है, अब बुद्धिज्म को इनको शूद्र बताया जाता है, नीच बताया जाता है। तो जो अपने धर्म ग्रंथ में ही Buddha से नफरत दिखाते हैं, अब बुद्धिज्म से नफरत दिखाते हैं, तो ऐसे में जब इस तरह की खबरें आती है तो फिर वो क्या आपको सही खबर दे पाएंगे? सवाल ये उठता है कि आखिर क्या ऐसी बात है कि Buddha जिसके कारण ही पूरा भारत आज तक एक ग्लोरीमय रहा, तो जब भी अगर Buddha से रिलेटेड कोई खबर चाहे विदेश में हो चाहे भारत में हो, तो क्या वो पूरी सच्चाई के साथ आप तक पहुंच पाती है? ये एक सबसे बड़ा सवाल है। अच्छा, मान लेते हैं कि वहाँ Buddha का जो स्टैचू मिला, उसके बाद से अब ये सवाल आता है कि एक और बात वहाँ पे कही गई है कि संस्कृत के inscription भी मिला है।
तो अब देखें यहाँ पे बात वही आ गई ना कि जहाँ Buddha आए तो फिर Buddha के बाद से अब Buddha के बारे में लिखी हुई बातें आ रही हैं। तो भाई वहाँ पे अगर कोई संस्कृत का inscription मिला है तो वहाँ राम, कृष्ण, ब्रह्मा, विष्णु, महेश का होना चाहिए। अगर संस्कृत का है, जैसा कि यहाँ पे दिखाया गया है ट्रेडिशन, भारत का ऐसा ट्रेडिशन विकसित कर दिया गया है पिछले थाउजेंड ईयर्स में कि अगर संस्कृत बोलोगे तो जीभ काट ली जाएगी, संस्कृत सुनोगे तो कान में शीशा या राखा पिघला के डाल दिया जाएगा। और ये तमाम धर्म ग्रंथ जो है, गौतम धर्म सूत्र हो, मनुस्मृति हो, ब्रह्म सूत्र हो, ऐसे तमाम धर्म ग्रंथों के माध्यम से ये सारी बातें प्रचारित प्रसारित की गई हैं। तो एक ट्रेंड खड़ा किया गया है कि जो संस्कृत जो लैंग्वेज है वो आज का जो ब्राह्मणिकल सिस्टम है उसका है। तो जब सवाल खड़ा किया गया कि भाई संस्कृत अगर ब्राह्मणिकल सिस्टम का है और आपने पिछले थाउजेंड ईयर्स में अगर शूद्रों को संस्कृत नहीं पढ़ने दिया, तो क्या थाउजेंड ईयर्स से पहले संस्कृत पढ़ने देते थे? ये सवाल खड़ा हो गया। क्या थाउजेंड ईयर्स से पहले आप थे तो क्या आपने कोई लिखा पढ़ी की? तो जो लिखते थे क्या उसकी लिपि आप पढ़ पाते थे? अगर उससे पहले आप थे, संस्कृत आपकी भाषा है, तो क्या आप उसकी लिपि पढ़ पाते थे? क्या आप रॉक inscription लिखवाते थे? तो ये जब तमाम तरह के सवाल खड़े होते हैं तो इनकी पूरी धोती खुल जाती है, वहीं पे पूरी धोती, क्योंकि तैमूर लंग जो है तेरहवीं सदी में वो बुलाता है और ये धम्म लिपि नहीं पढ़ पाते, सम्राट अशोक का inscription नहीं पढ़ पाते। इन सब पर हमने बहुत डिटेल्स में भी चर्चा कर रखी है अन्य स्ट्रीम में। तो ये सबसे बड़ा यहाँ पे सवाल खड़ा हो जाता है कि जब ये कहा जा रहा है कि संस्कृत inscription मिला, तो अब सवाल आता है कि कौन सी लिपि में मिला, किस लिपि में मिला? तो बात आएगी कि भाई क्या इनके देवनागरी में लिपि मिला, क्योंकि ये देवनागरी के सिवा किसी में लिखते तो है नहीं। ये सबसे बड़ा सवाल है कि भाई आप जो लिपि में लिखते आए हैं उसी लिपि में मिला? तो सवाल है कि नहीं, जिस लिपि में मिला उस लिपि को अंग्रेजों ने भारत में आके खोजा था, समझ रहे हैं ना? वो बौद्धों की लिपि थी, बुद्धिस्ट ही उसमें लिखते थे और बुद्धिस्ट के जाने के बाद से ही वो लिपि भी एक तरह से मृत प्राय हो गई और ब्राह्मणिकल सिस्टम ने देवनागरी लिपि में लिखा, उस लिपि को भुला दिया, उस लैंग्वेज को भुलाने की कोशिश की और उसके बाद से उस लैंग्वेज से भारतीयों को दूर करने की कोशिश की। और जब आप जानते हैं कि जो लैंग्वेज होती है जिसमें लिखा पढ़ी होती है, उसी लैंग्वेज से आप अगर किसी को दूर करते हैं यानी आप अशिक्षित बना देते हैं। तो कहाँ इतनी सारी यूनिवर्सिटी और कहाँ आप इसी को अशिक्षित बना रहे हैं। तो इसीलिए संस्कृत जो है पिछले वन थाउजेंड ईयर्स में जब भारत के बुद्धिस्ट के विश्वविद्यालय जला दिए गए, जब उनकी बुद्धिस्ट को ख़त्म किया गया, उनके लिपि को ख़त्म किया गया, स्क्रिप्ट को ख़त्म किया गया, तो अब वो लोग अपने ही लैंग्वेज से दूर हो गए, समझ रहे हैं ना? तो ये जो यहाँ पे बात आ रही है कि संस्कृत inscription, इसमें बहुत बड़ा एक कॉन्स्पिरेसी है, समझ रहे हैं ना? जैसे मान लेते हैं एक उदाहरण से इसको समझिए।
मान लीजिए कि मोहम्मद कौन सी भाषा बोलते थे, तो कोई भी कह देगा कि अरब में जो कोई वहाँ की लैंग्वेज थी वही बोलते थे। पर जब कोई ये कहे कि अच्छा जीसस कौन सी भाषा बोलते थे, तो कोई कहे कि भाई नहीं वो तो वो तो हिब्रू बोलते थे, क्योंकि उस समय तो हिब्रू वगैरह ही चलती थी और यहूदी वगैरह हिब्रू ही इस्तेमाल करते थे। आज भी इजराइल में यहूदियों ने हिब्रू ही इस्तेमाल किया है। तो ये सवाल आएगा कि लेकिन ईसाई तो आजकल इंग्लिश इस्तेमाल कर रहे हैं, रोमन <laughs> जो स्क्रिप्ट है वो इस्तेमाल कर रहे हैं। तो क्या कैसे फिर जो ये पैगंबर जो हैं, नबी जो बताए जा रहे हैं मुहम्मद, वो कैसे फिर जीसस को अपना वो बना लिए कि हमसे पहले के ये मैसेंजर हैं, नबी कैसे मान लिए? उनकी तो लैंग्वेज अलग थी, इनकी तो लैंग्वेज अलग थी, वो कैसे मान लिए? तो यहाँ पे भाषा को आपको समझना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। ये भाषा का जो षड्यंत्र है ये बहुत बड़ा ज़रूरी, मतलब कि समझना इसको बहुत ज़रूरी है। मान लीजिए कि इनसे पहले जो थी, मुहम्मद से पहले जिसको ये नबी बता रहे हैं कि जीसस मेरा नबी है, उनकी लैंग्वेज अलग है, हिब्रू हो गई। देखिए मुहम्मद की अरबी हो गई, अंतर आ गया ना दोनों में। हैं तो दोनों एशिया के ही, वो भी तो एशिया के ही थे जीसस, और ये भी एशिया के ही थे। अच्छा, इसके बाद से भारत में देखें Buddha जो हैं उनके जो लैंग्वेज है वो पाली प्राकृत है। तो पाली प्राकृत, उनकी लैंग्वेज पाली प्राकृत है। और उसके बाद से, Buddha के बाद से फिर जो बाद में जो अनुयायी बनते हैं, जो उनके बारे में पढ़ रहे हैं, लिख रहे हैं, वो जिस स्क्रिप्ट को लिख रहे हैं उसको ये लोग कह रहे हैं कि संस्कृत। पर सवाल तो ये है कि वो Buddha के लिए लिख रहे हैं। ये बात समझिएगा। वो अगर वो लैंग्वेज किसी राम कृष्ण, किसी दुर्गा काली इनकी होती, तो जिस तरह से Buddha की लिखी हुई संस्कृत inscription जिसको कह रहे हैं कि संस्कृत है, वो inscription मिल रही है, तो फिर वो inscription क्यों नहीं मिल रही है जिसमें कि राम कृष्ण और, और दुर्गा काली, ब्रह्मा विष्णु महेश इन सब के बारे में लिखा हो? ये एक सबसे बड़ा सवाल है जो सभी लोगों को जानना और समझना जरूरी है दोस्तों। क्योंकि अगर कोई भी देवी देवता, ब्रह्मा विष्णु महेश दुर्गा काली, अगर ये सब 2000 साल पहले थे या उनसे भी पहले थे, जब लाखों करोड़ों साल का ये लोग दावा कर रहे हैं कि लाखों लाखों साल से, हजारों हजारों साल से थे, तो उस समय के लोगों ने उनके बारे में क्यों नहीं लिखा? देश विदेश के लोग उसी लैंग्वेज का प्रयोग कर, अगर ये कह रहे हैं कि वो संस्कृत है तो प्रयोग कर Buddha के बारे में लिख रहे हैं, समझ रहे हैं, लेकिन रामकृष्ण और ब्रह्मा विष्णु महेश दुर्गा काली के बारे में नहीं लिख रहे हैं उसी लैंग्वेज का प्रयोग करके। ऐसा क्यों भाई? तो अब ये समझने की आपको ज़रूरत है, बहुत सख्त ज़रूरत है कि ये किस तरह से कॉन्स्पिरेसी फैलाई जा रही है। अच्छा, अब हुआ क्या कि ये सारी जो खबरें हैं जो यहाँ पे बताई जा रही है, जो दिखाई जा रही हैं, इन सारी खबरों को मीडिया ने कैसे कवर किया? क्योंकि ये तो मिला इजिप्ट में। जब इजिप्ट में मिला तो भारत की मीडिया कैसे कवर कर रही है? भारत की मीडिया ब्राह्मणवादी मीडिया है, हम सब जानते हैं। यहाँ पे पंचानवे परसेंट से अधिक जो है, आप कहिए निन्यानवे परसेंट, क्योंकि जो पाँच परसेंट भी जो लोग बचते हैं उनमें भी, उनको भी असल इतिहास नहीं पता है। वो भी उन्हीं ब्राह्मणों का आलोचना भी करते हैं, वही ब्राह्मणों का इतिहास भी उठा के परोसते हैं। ये चक्कर है भारत में कि जो जिन पाँच परसेंट को आप अच्छा समझते हैं उनको भी सही से इतिहास नहीं पता है, ये घालमेल नहीं पता है। और बेसिकली संस्कृत का नाम सुनते ही सारे के सारे सब ये समझते हैं कि कुछ ब्राह्मण का मिल गया, कोई ब्राह्मण का मिल, अरे भाई ब्राह्मण का मिल गया तो वो Buddha के बारे में संस्कृत में क्यों लिख रहा है? सवाल ये है ना। और ये डिसाइड किसने किया कि वो संस्कृत है? ये कौन डिसाइड कर रहा है कि उस पर जो लिखा हुआ है वो संस्कृत है? समझ रहे हैं? ये बात चीज़ें जो है जानना बहुत जरूरी है। तो हम लोग इस पर बह-, अ, पूरा चर्चा करेंगे। मीडिया कवरेज देखते हैं कि कैसे मीडिया, मैं उन अंधभक्तों की बात नहीं कर रहा हूँ जो बेचारे अ, मीडिया में जैसे संस्कृत सुने, बेचारे रील्स और शॉर्ट्स बनाना शुरू कर दिए और ऐसे गा रहे हैं जैसे कि उनके अ, बहुत पहले अ, किसी ने नियोग किया था, पिताजी वो नियोगी पिताजी मिल गए हैं। वो सोच रहे हैं कि उनके नियोगी पिताजी मिल गए हैं। मैं उनकी बात नहीं कर रहा, मैं मीडिया की बात कर रहा हूँ, जो मीडिया कवरेज दे रही है, आइए उनकी देखते हैं कि वो क्या बता रही है। ये बेसिकली ये स्टैचू मिला है, तो कोई भी इसको देखकर, ये खंडित है, कोई भी देखकर इसको समझ सकता है कि ये Buddha है। आप ये सामने से भी व्यूज़ है और ये साइड व्यू भी आप देख सकते हैं। इसमें आप देख सकते हैं कि राइट हैंड साइड जो है वो ब्रेक है और पैर भी ब्रेक हुआ है। और जो इनके सर के पीछे आप देख रहे हैं, आ, इसको आभा मंडल कहते हैं। ये इस तरह का पोर्शन Buddha के समय में, चूँकि ये सेकेंड सेंचुरी थर्ड सेंचुरी की ये मूर्ति बताई जा रही है, तो इस तरह से बनाई जाती थी। और आपने देखा होगा कि इसी Buddha की जो ये मूर्ति स्टैचू जो बनती थी, उससे पहले कोई देवी देवता जो हैं उनके पीछे इस तरह से आ, सर के पीछे आभा मंडल नहीं होता था। पर आपने देखा होगा कि जब नाइनटीन एटीज़ में रामायण बनती है, नाइन्टीज़ में महाभारत बनती है, तो इन धारावाहिकों ने जितने भी इनके देवी देवता थे, जब कुछ ज्ञान बांटते थे या कुछ चमत्कार दिखाते थे सो कॉल्ड, तो उनके पीछे आभा मंडल, इलेक्ट्रॉनिक आभा मंडल दिखाते थे ये लोग, इलेक्ट्रॉनिक इमेज। तो ये पूरा का पूरा कॉपी भी इनका चमत्कार जो है ना Buddha से किया गया है, क्योंकि किसी में, दुनिया के किसी भी धर्म संप्रदाय मजहब में इतनी ताकत नहीं थी कि एक इंसानी पावर जो होता है, एक जो एक व्यक्ति की जो मस्तिष्क की जो सोच है या उसके खुद के जो खोज है, उतना वो खुद कोई कर सके।
आप जानते हैं जो निकम्मे लोग हैं वो भाई भतीजवाद की थोड़ा-सा डिग्री-उग्री ले लिए, पढ़ लिख लिए, कोई भाई भतीजा करके नौकरी-वोकरी लगा देता। भाई हम में टैलेंट नहीं है कि हम कंपटीशन निकाल सकें, ठीक है? ऐसे-ऐसे जो हैं लोग वो भाई भतीजा करके वो निकालते हैं, घुसते हैं। पर वो बंदे जो वाकई में मेहनत करते हैं, इंटेलेक्चुअल हैं और वो बाहर निकल के आते हैं, तो Buddha वैसे थे कि इन्होंने तभी इनको कहा गया कि इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई, खुद के दम पर इन्होंने अपना एम्पायर खड़ा किया और बाद में इनके अनुयायियों ने तो पूरा दुनिया ही जंग जीत ली, मतलब दिलों को जीत लिया, खून खराबा नहीं। तो ये खुद के दम पर थे, लेकिन बाद बाकी दुनिया के जितने भी जो मैसेंजर लोग आए या उनके जो गॉड आए, उन किसी में दम नहीं था। सबको ये दिखाया गया कि बस मुंह खोला, शब्द गपोड़ा, बस तुरंत कभी दुनिया बन जा रही है, कभी सूर्य चांद बन जा रहे हैं, कभी कोई पैदा हो जा रहा है, छींकने से, पातने से, पता नहीं क्या-क्या करने से बच्चे पैदा हो जा रहे हैं। तो किसी में दम नहीं था कि खुद के दम पर प्रैक्टिकली बता सके कि हाँ ऐसा कोई कर सकता है। तो वो बस मुंह खोला, शब्द गपोड़ा, बस हो गया चमत्कार, वो काम कर रहे थे। ऐसा वो लोग कहते हैं जिनमें दम नहीं होता। तो Buddha का जो जो सोच थी, इसीलिए ये प्रचलित हुआ। दुनिया की उस समय के जितने भी एम्पायर थे सबने स्वीकार कर लिया। मतलब ये इजिप्ट में आपको मिल रहा है ये प्रतिमा, कोई चमत्कार नहीं है। पीछे आप आभा मंडल देख सकते हैं। उस आभा मंडल का मतलब है कि ये जो बंदा है, इनको कहा जा रहा है कि ये बंदा वास्तव में ज्ञानी है, कि ये नहीं मान रहा है या दुनिया भी नहीं मान रहा है कि कोई स्पेशल कहीं पे पावर है, फोर्स है, वो लाके इनको दे रही है, ठीक है ना। ये बंदा अपने खुद के दम पर अपनी चीज़ों को बता रहे हैं या लोगों को जीवन जीने की कला सिखा रहे हैं, वो चीज़ रिप्रेजेंट, अब वो चीज़ लोगों तक ने कॉपी कर ली, चूंकि उतना तो दम था नहीं कि लोग उनको कह सके कि हाँ भाई ज्ञान की प्राप्ति हुई, दिमाग लगा सकें। तो उन्होंने पता कि नहीं नहीं हमारे पास भी ताकत है भाई, बस ईश्वर ने हमको दे दिया है, अल्लाह ने दे दिया है, वो किसी जीसस ने, गॉड ने दे दिया है, ऐसे चले कहानी बनाने और हम भी वो बन जाए, पावरफुल बन जाए, इस तरह से। तो लोगों ने इसका दुरुपयोग किया इस चीज़ का। तो ये मिली है। अब यहाँ पे देखें कैसे मीडिया ने कवर किया, जैसे आज तक है, ये क्या लिखता है कि मिस्र में मिली Buddha की मूर्ति और संस्कृत में लिखा शिलालेख, खुले भारत से जुड़े कई राज। तो इस खबर को पढ़कर अब जो अंधभक्त होगा, जिसको पता नहीं होगा कि संस्कृत जो शब्द है उसकी क्या सच्चाई है, तो वो ये सोचेगा कि Buddha की मूर्ति मिली है और संस्कृत यानी ब्राह्मणवादियों का या सो कॉल्ड जिसको आजकल ये हिंदू हिंदुइज्म कह रहे हैं, उनका कुछ मिल गया है। तो ये जो न्यूज मीडिया है वो इस तरह से प्रोपोगेट कर दी इस खबर को। दरअसल ये जो भी चीज मिला है वहां पे रोमन टेम्पल मिला। रोमन जो टेम्पल होते थे उसमें Buddha की मूर्ति थी। अब ये ध्यान <laughs> ध्यान दीजिएगा दोस्तों, रोमन टेंपल की खुदाई हो रही है, वहाँ से Buddha मिल रहे हैं और वहाँ पे Buddha की मूर्ति वहाँ पे गिफ्ट दी गई है। और भी बहुत सारे राज हैं, मीडिया ने कवर तो किया है, लेकिन जैसे उसने लिख दिया कि यहाँ संस्कृत में मिला शिलालेख, तो यहाँ पे भारत में इन लोगों ने क्या किया है, इसका गलत मिसकोट कर दिया और लोगों को ऐसा लग रहा है कि कोई ब्राह्मणवादी या कोई सो कॉल्ड हिंदुवादी उसका मिला है। अरे Buddha का मिला है तो Buddha की लिखी हुई बातों को मिला है, ठीक है ना। मैं इसको और डिटेल्स में आगे आप लोगों को क्लियर कर दूंगा। पहले मैं मीडिया कवरेज दिखाता हूँ, ये क्या-क्या लोगों को प्रचारित प्रसारित कर रहे हैं। आगे ये लिखता है कि मिस्र में लाल सागर के पास स्थित बेर्निस के प्राचीन बंदरगाह में, देखिए बेर्निस के प्राचीन बंदरगाह में महात्मा Buddha की एक प्रतिमा की खोज की गई है। Buddha की यह प्रतिमा दूसरी शताब्दी की बताई जा रही है, यानी सेकेंड सेंचुरी की बताई जा रही है। इस महत्वपूर्ण खोज से संकेत मिलता है कि रोमन साम्राज्य और भारत के बीच व्यापारिक संबंध थे। इकहत्तर सेवेंटी वन सेंटीमीटर लंबी प्रतिमा के चारों ओर आभा मंडल है। वही आभा मंडल जो मैंने दिखाया कि पीछे, जिसका ये लोग कॉपी कर देते हैं किसी चमत्कार वमत्कार दिखाने पर देवी देवता के पीछे। अच्छा, ये इसके बाद से और उनके बगल में कमल का फूल बना है। कमल का फूल आप जानते हैं कि कमल का फूल है, यानी Buddha और बोधिसत्व की बात हो रही है। मिस्र के पुरावशेष मंत्रालय के एक बयान में बुधवार को यह कहा गया कि एक पोलिश अमेरिकन मिशन ने प्रतिमा की खोज की है। अब ये पोलिश अमेरिकन मिशन जो है ना, ये बहुत पहले से काम में लगा हुआ था। खबर अब दी जा रही है, पर ये जो है ये बातें बहुत पहले से लगा हुआ था। बयान में कहा गया कि बेर्निस में प्राचीन मंदिर में खुदाई के दौरान रोमन काल की प्रतिमा की खोज की गई है। अब रोमन काल यानी रोमन काल कब था? आप जानते हैं कि जब जीसस को भी चढ़ाया गया था, सूली पे टांग दिया गया था, तब भी रोमन ही एम्पायर चलता था। और रोमन एम्पायर जो है उसका भारत से व्यापारिक संबंध था। भारत में भी दिनार वगैरह आते थे, रोमन दिनार इस्तेमाल करते थे, तो आवाजाही तो थी ही। और रोमन भी वहाँ पे बाकायदे अपना जो टेम्पल बना रहे हैं, वहाँ पे Buddha का स्टैचू रख रहे हैं, यानी वो भी काफ़ी हद तक Buddha से प्रभावित थे और रिस्पेक्ट करते थे, पूरी दुनिया Buddha का रिस्पेक्ट करती थी। ये लिखते हैं कि समाचार एजेंसी से बात करते हुए मिस्र के सर्वोच्च पुरातत्वविद परिषद ने मुख्य मुस्तफ़ा अल वजीरी ने कहा, इस खोज से रोमन साम्राज्य और भारत के संबंधों की मौजूदगी के महत्वपूर्ण संकेत। तो ये सारी बातें जो हैं आप देख पा रहे हैं कि मीडिया जो है कवरेज की हुई है। अब इसमें फिर से इसने नीचे यहाँ लिख दिया, संस्कृत में लिखा शिलालेख भी मिला। तो जो गलतफहमी पब्लिक में फैली है संस्कृत को लेकर, इसलिए जो खबरें फैलाई गई हैं उसको हम देखेंगे और फिर हम इस पर चर्चा करेंगे ताकि सबका कंफ्यूजन दूर हो जाए कि संस्कृत का चक्कर क्या है। अब पुरातत्वविदों ने इस बात का भी खुलासा किया कि मंदिर की खुदाई के दौरान उन्हें रोमन साम्राज्य मार्कस जूलियस फिलिप्स 244 से 249 के दौर का एक शिलालेख भी मिला है जो संस्कृत में है। संस्कृत संस्कृत कर रहे हैं खूब लोग। वो अलग बात है कि उस समय कह दिया जाता है कि बेटा तुम संस्कृत लिख के दिखा दो, धम्म लिपि में तो नहीं लिख पाते। अच्छा, ये नाम भी कि संस्कृत में है, ये खोजकर्ता लोग दे रहे हैं, याद रखिएगा। वो अभिलेख नहीं कह रहा है कि मैं संस्कृत में लिखा हूँ, ये लोग कह रहे हैं कि संस्कृत है। अब सुनिए, मिशन में अमेरिकी टीम के निर्देशक स्टीवन साइडबॉथम ने कहा, ऐसा लगता है कि संस्कृत में लिखा यह शिलालेख उस दौर का बना नहीं है जिस दौर की Buddha की मूर्ति है। शायद यह बहुत पुराना है क्योंकि मंदिर में खुदाई के दौरान हमें और शिलालेख भी मिले हैं। ये शिलालेख पहली शताब्दी के हैं। अब ये देखिए, इसने इस खबर को कैसे गलत कर दिया। मैं आपको ओरिजिनल खबर दिखाऊंगा जहां पे ये स्टेटमेंट जो इसने दिया है, ये स्टेटमेंट कैसे भ्रामक है। अब मैं इसीलिए आपको हिंद आज तक का खोज कर न्यूज दिखाया कि पब्लिक भी समझे कि किस तरह से भारतीय मीडिया जो मेन स्ट्रीम मीडिया है, किस तरह से किसी स्टेटमेंट, एक्चुअल स्टेटमेंट को किस तरह से रॉन्गली प्रेजेंट कर देती है। इसने कह दिया कि inscription बहुत पुराना है और मूर्ति ही बाद का है और कुछ और शिलालेख मिले हैं, सब के सब क्या है, पहली शताब्दी के हैं। ये बिल्कुल गलत है। भाई शिलालेख मिले हैं तीसरी चौथी सदी के भी मिले हैं, उस प्रतिमा के बाद के भी शिलालेख मिले हैं, पर इसने क्या कह दिया, सब फर्स्ट सेंचुरी के हैं। और देखिए, तो ये खबर जो है ये आप हिंदी न्यूज़पेपर देख सकते हैं। एक दूसरा पेपर भी आप देख लीजिए, ये नवभारत टाइम्स है मेरे ख्याल से। हाँ, ये क्या लिखता है कि Buddha स्टैचू इजिप्ट मिस्र में मिली Buddha की प्राचीन मूर्ति और संस्कृत में लिखा शिलालेख भारत के व्यापारियों के लिए बना था मंदिर। अब इसने जो है एक पूरा एक और कहानी इसमें गढ़ दिया कि Buddha की प्राचीन मूर्ति मिल गई, संस्कृत में शिलालेख मिल गया, साथ में एक और कहानी गढ़ दिया कि भारत में व्यापारियों के लिए बना था मंदिर। तो भारत के व्यापारियों के लिए, मतलब मिस्र में जो है भारत के व्यापारी जाके वहां पे मंदिर बनाते थे। तो भाई ये बता दो कि भारत में तो आज भी मंदिर हैं, कितने ब्राह्मणों ने, कितने व्यापारियों ने Buddha के मंदिर बना दिए हैं। आज तो पूरा का पूरा कब्जा है। अब बता दीजिए मुझे कि कितने हिंदू जो हैं, जो अपने को हिंदू कह रहे हैं, जो अपने को ब्राह्मण कह रहे हैं, मनु की संतान कह रहे हैं, कितने मनु की संतानों ने भारत में Buddha की मूर्ति बना दी? जब आज नहीं बना रहे हैं, अच्छा विदेश में कितनी बना दी इन लोगों ने? विदेश में जा जाके कितने Buddha की मूर्ति में इन्होंने इन्वेस्टमेंट किया, कितनी Buddha की मूर्ति बनाई? अभी भारत में बहुत सारी मूर्तियां बनाई गई हैं पिछले कई सालों से, चाइना से इंपोर्ट कर करके बनाई गई, बड़ी बड़ी ऊंची ऊंची, कितनी उसमें से Buddha की थी पता लगा लीजिए, अभी पूरा पोल खुल जाएगा। तो भाई जब आज की डेट में पूरी तरह से जब सत, पूरी तरह से मतलब आप कह सकते एक तरह से कैप्चर, संसाधन से लेकर हर चीज पे कैप्चर है, और तब Buddha की मूर्ति भारत में नहीं बन रही, विदेश में नहीं बन रही, तो उस समय बन रही थी।
उस समय वहां जा रहे थे या मंदिर भी बन रहा था, उस मंदिर में Buddha रह रहे थे। मतलब ये न्यूज मीडिया जो कवर कर रहा है उसके हिसाब से मैं बता रहा हूँ कि वहां पे जो खुदाई हुई, रोमन टेम्पल की खुदाई हुई, तो वहां से तो Buddha की मूर्ति निकल रही है भाई। तो भाई ये बता दो हमें कि उस समय की जो मंदिर बनते थे उसमें Buddha होते थे, तो आज क्यों नहीं Buddha की मूर्तियां बन रही हैं? इसका मतलब कि उस समय का जो कल्चर था, उस समय के जो लोग थे, भारत के भी जो लोग थे उस समय पूरा का पूरा बुद्धिस्ट ही लोग थे और Buddha का ही पूरी तरह से कब्जा था। उस समय जो मीडिया कवरेज कर रही है उसके भी हिसाब से अगर देखा जाए तो Buddha की मूर्तियां या टेम्पल उस समय तो बन रही थी, लेकिन आज नहीं बन रही। यानी कि आज वाले जो लोग कब्जा किए हुए हैं, देवी देवता वाले लोग जो आज देवी देवता की बना रहे हैं, उस समय पूरे भारत के लोग Buddha को ही अपना पहला और आखिरी मानते थे, तभी Buddha की ही हर जगह बन रही थी। इसीलिए मैं बार-बार कहता हूं कि जब भी आप पूछोगे आज के सभी भारतीयों से कि आपके धर्म का नाम क्या है, तो वो नहीं बता पाएगा। कभी हिंदू कहेगा, जब हिंदू की थोड़ी सी पोल खोल दोगे कि 100-150 साल पहले जो है वो आ, आपका तो था नहीं, मतलब कि हिंदू नाम तो था नहीं, तो फिर कहेगा सनातनी है। सनातन की पोल खोल दोगे कि वो तो धर्म पद में कहा गया है कि Buddha धर्म को कहा गया है इस धमो सनातनो, जो Buddha बातें कह रहे हैं उसको बोल रहे हैं कि ये सनातन वर्ड्स हैं। तो अब उसमें भी बेचारा लटपटा जाएगा, गड़बड़ा जाएगा, उसको समझ में नहीं आएगा। क्यों नहीं आ रहा है? क्योंकि वो सच्चाई नहीं स्वीकार करना चाह रहा है। अब ये जो न्यूज छाप रहे हैं ये लोग कि विदेशों में उस समय टेम्पल बनता था, Buddha की मूर्ति उसमें रखी जाती थी, तो भाई साहब अगर ये व्यापारी अगर सो कॉल्ड आज के ब्राह्मणवादी लोग थे, अगर आज के ये ब्राह्मणवादी व्यापारी वैश्य अगर थे, इनके वैश्य थे, या फिर आ, आ, आज के जो ब्राह्मणिकल सिस्टम जो भी है ये लोग थे अगर, तो वहां Buddha की अगर बनाए होंगे तो Buddha के साथ साथ इनके देवी देवता भी मिलने चाहिए थे। क्यों नहीं मिल रहे हैं देवी देवता भाई? क्यों नहीं मिल रहे हैं? तो इनके कोई भी देवी देवता नहीं मिल रहे हैं। तो इन्होंने एक साथ में एक प्रोपेगेंडा खड़ा कर दिया कि संस्कृत में लिखा शिलालेख मिला कि अब संस्कृत शब्द से हम अपना वहां पे कुछ बाबूजी उबूजी खोज दें, स्थापित कर लें। अरे भाई, मंदिर मिल रहा है, मंदिर के नीचे Buddha भी मिल रहे हैं विदेश में, और लिखावट जो मिल रही है अब किसी दूसरे के हो जाएगी, ब्रह्मा विष्णु महेश की हो जाएगी, हैं? अरे ये लैंग्वेज जी है, इसको कहा जाता है बुद्धिस्ट संस्कृत या बुद्धिस्ट हाइब्रिड संस्कृत या बुद्धिस्ट पाली प्राकृत मिश्रित, समझ रहे हैं ना? ये शब्द ही पूरा का पूरा बुद्धिज्म का है, बुद्धिस्ट का है। ये लैंग्वेज ही बुद्धिज्म ने खोजी थी, वो डिस्कवर की थी इन्होंने, डिस्कवर क्या इन्होंने इन्वेंशन की थी। पाली प्राकृत को ही थोड़ा सा मिश्रित किया था, कुछ शब्दों को इस तरह से बनाया था, आसान तरह से बनाने की कोशिश की थी, जिसको धम्म लिपि में भी लिख सके या विदेशी लोग भी जिसको पढ़ सके, समझ सके, क्योंकि चाइना के स्टूडेंट जो आते थे उनको दिया जाता था पढ़ने लिखने के लिए। ये सब मैं पहले बता ही चुका हूँ। तो ये समझने की जरूरत है, ये बहुत बड़ा स्टेटमेंट है दोस्तों, ये सब लोगों को समझने की जरूरत है कि अगर दूसरी सदी में अगर इजिप्ट में जाके भारतीय वहाँ पे अगर टेंपल बनाते थे, अब Buddha की मूर्ति बनती थी, हैं, तो फिर वहाँ पे ब्रह्मा विष्णु महेश क्यों नहीं बन रहे थे? आज तो विदेश में जाके देखिए, लंदन में जाके स्वामी नारायण के दो दो मंदिर, बड़े बड़े मंदिर, बहुत भयंकर बड़े धनी धनी मंदिर बना रखे हैं। विदेशों में जाके आज आज ये लोग बना रहे हैं। आज इनका भारत पे एक तरह से सत्ता है, कब्जा है, सब चीज़ है, तो जाके वहाँ कर रहे हैं। तो इसका मतलब कि दूसरी सदी और उसके अराउंड में जितने भारत के लोग थे उस समय सारे के सारे भारत बुद्धिस्ट थे। ये बात याद रखिएगा। मतलब आज अगर आप हिंदू बने घूम रहे हैं तो आपके पिताजी पिताजी जो उस समय के दूसरी सेंचुरी के पिताजी होंगे वो बुद्धिस्ट थे। ये याद रखिएगा। ये ये स्टेटमेंट जो है ये बिल्कुल ध्यान कर रख लीजिएगा आप, इसीलिए अपना धर्म का नाम नहीं जानते हैं। आज आपको कहना पड़ रहा है, बार बार स्विच करना पड़ रहा है, कभी वैदिक नहीं कह पाते हैं, कभी हैं कि हम वैदिक थे, तो कभी हिंदू, तो कभी सनातनी, तो कभी इधर उधर, कभी बगले झांकने लगते, कभी इधर झांकने लगते। असल सच्चाई ये है जो खबरें अब आ रही हैं, जो विदेशों से खुदाई होकर मिल रही हैं, ये असली हकीकत है। और देखिए आगे इनकी क्या हकीकत है। अब आगे इसने वही सारी बातें, ये भी वही लिखता है कि पोलिश अमेरिकी पुरातत्व मिशन की ओर से खोजा गया है और ये भगवान Buddha की यह प्रतिमा एक पुरातात्विक मिशन की ओर से खोजी गई है जो 1994 से बेरेनिस के स्थल पर काम कर रहा था। बताइए, उन्नीस सौ चौरानवे से काम कर रहा था वो, अब जाके खोदा है। इसीलिए कहा जाता है कि जहां भी खुदाई हो रही है वहां Buddha ही Buddha मिल रहे हैं। भारत तो छोड़ दीजिए, विदेश खुदाई हो रहा है तो वहां Buddha मिल रहे हैं। समझ रहे हैं? विदेश में खुदाई हो रहा है तो वहां Buddha मिल रहे हैं, वहां पे भी आपको न, जीसस नहीं मिलेंगे, आप भी वहां पे आपको वो नहीं मिल रहे हैं, मूसा नहीं मिल रहे हैं, अब्राहम नहीं मिल रहे हैं। समझ रहे हैं ना? वो भी कहानी बाद में इन लोगों ने गढ़ दी कि हम मूर्ति पूजा नहीं मानते, ये नहीं मानते, वो नहीं मानते, क्योंकि पुराना प्रमाण तो देना नहीं था। पुराने सारे सबूत जो मूर्तियों के हैं वो तो मिल रहे हैं भाई, चाहे मेसोपोटामिया हो चाहे कहीं भी हो, वहाँ पे छोटे-छोटे खिलौने बनते थे, कुछ भी बनते थे, हैं? उन सब के सबूत मिल रहे हैं, लेकिन जिनका नहीं मिल रहा है उनको झूठ बोलना पड़ गया कि हम इन ब्राह्मणिकल सिस्टम को झूठ बोलना पड़ गया कि हमारा वैदिक कोई सिस्टम था वहाँ मूर्ति नहीं बनाते थे। ये झूठा प्रोपेगेंडा है। जो भी कह रहा है ना कि हमारा कोई प्राचीन धर्म था, ग्रंथ था और उसमें हम मूर्तियां नहीं बनाते थे, वो दरअसल झूठ बोल रहा है। इसलिए झूठ बोल रहा है क्योंकि वो जानता है कि उसका पुराना कहीं सबूत नहीं मिलेगा, अपने को पुराना स्थापित नहीं कर पाएगा वो। ये सारे के सारे नए नवेले लोग हैं, समझ रहे हैं ना? प्राचीन काल में जो जनता था, जनता थी, पीपुल थे, पूरी देश विदेश के जो लोग थे, सब लोग मूर्ति कला हर कला में बनाते थे। ये कोई नियम नहीं था कि आप मूर्ति बनानी है कि नहीं बनानी। भाई आप अगर मूर्ति बनानी न बनानी रहती तो रोमन साम्राज्य के स्पार्टकस वगैरह के इन सब की तो मूर्तियां मिल रही हैं। विदेशों में आज भी अच्छे अच्छे बहुत सारी मूर्तियां मिलती हैं तरह तरह के लोगों के, वो तो बनती है, मूर्ति कला तो बनाते थे। तो ये भी दावा कहते हैं कि अब्राहम ने बंद कर दिया था मूर्ति बनवाना, ये करना वो करना, वो भी बात पूरी तरह से सही नहीं है। ये बीच में एक सेटल किया गया, प्रोपेगेंडा सेट किया गया है कि अगर हमारा पुराना सबूत तो भाई मिल नहीं पाएगा, हम लोग तो नया-नया वाला बनाए हैं। तो जो जितना नया आया, वो उतना पुराना बता दिया कि हमारे बाबूजी के बाबूजी के बाबूजी भी जो थे ना, वो मूर्ति पूजा बंद करवा दिए थे, इसीलिए हमारा सबूत नहीं मिल रहा है। ये पूरा एक कॉमन प्रोपेगेंडा है जितना ये प्रोपेगेंडा खड़ा करने वाले हैं। नहीं तो जिसके सबूत मिल रहे हैं, उस उस उसको तो वो तो उसकी तो मूर्ति बनवा रखी है भाई। ऐसे तो बुद्धिस्ट भी कह देंगे कि भाई Buddha ने तो कोई मूर्ति बनाने की बात नहीं की, लेकिन फिर भी उनके Buddha की बन तो रही है, मिल तो रही है। क्यों मिल रही हैं? बुद्धिज्म आया उसके बाद से Buddha ने अपनी कोई मूर्ति नहीं बनाई। सम्राट अशोक ने भी इवन उनकी कोई मूर्ति नहीं बनाई, 100-150 साल है, लेकिन बाद वाले तो बनाना शुरू किए, बनाए हैं। तो जिस तरह से विदेशों में भी सबके मिल रहे हैं, यहाँ भी सबके मिल रहे हैं, मिल रहे हैं, क्योंकि ये चीजें थीं। याद रखिएगा, अगर नहीं बनाई गई होती मूर्ति तो आज नहीं मिलती, आज कोई इतिहास नहीं खोज पाता। ये सारे के सारी मूर्तियां जो हैं गवाही दे रही हैं, ये बता रही हैं, इससे भी पता चल रहा है कि बुद्धिस्ट कल्चर जो है या Buddha के जो अनुयायी थे वो बहुत ही हजारों साल आगे सोचने वाले लोग थे। जो जानते थे कि हम जमीन में वो चीज़ें छोड़ के जा रहे हैं, वो एविडेंस छोड़ के जा रहे हैं कि भविष्य में आने वाली पीढ़ियां भी हमको याद रखेंगी कि हमारा अस्तित्व था। और फोनिक्स का नाम सुना है ना कि जो जिसको जल जाए, खत्म हो जाए और अपनी राख से ही फिर जिंदा खड़ा हो जाता है, उठ खड़ा होता है, वो ये सिविलाइजेशन थी। तो इसीलिए मिल रही हैं। मैं यहाँ पे मूर्ति पूजा का नहीं सपोर्ट कर रहा हूं, पर स्टैचू जो बनने की कला है और जिस कारण से हम इतिहास जान पा रहे हैं, मुझे इसमें कोई अगर ये कह दे कि मूर्ति बनाना खराब है तो मैं उसके इस स्टेटमेंट के खिलाफ हूं, फिर वो बेवकूफ है। समझ रहे ना? मूर्तियां आज भी बनती हैं, तब भी बनती थी, आज भी फिल्म बन रही है, आज भी थ्री डी प्रोजेक्टर बन रहे हैं, आज भी तरह तरह के, अब तो पता नहीं कितने डी एनिमेशन चले गए हैं। सामने किसी चीज को अपनी ही जैसी चीजों को देखना, इस पर न जाने दुनिया कितनी आगे निकल गई। तो ये आप देख तक देख सकते हैं ministry of tourism and antiquities जो हैं, ये भी इन्होंने इस चीज़ को दावा किया है। और इजिप्ट की जो गवर्नमेंट है, वहाँ का जो टूरिज्म है, मिनिस्ट्री है, वो भी इस बात को समझ रही है कि भले ही वो अपनी मूर्तियां ना मानते बनाते हों या उस चीज़ को नहीं समझते हों, पर उनको पता है कि हमारे यहाँ कभी रोजन रोमन साम्राज्य था, यहाँ पे Buddha भारत के लोग इनका भी आन आन थे, आने जाने थे, इस तरह की चीज़ें थीं, तो हम क्यों ना इस चीज़ को पर्यटन में खपा लें। लोग आएंगे, अभी मिस्र के पिरामिड देखने आते हैं, जब इन चीज़ों को हम पर्यटन में लेकर आएंगे तो पब्लिक जो है हम यहाँ पे आएंगी, विजिट करने आएंगी और फिर अ, हमें कमाई होगी। तो वो भी इस चीज़ को भुनाने के लिए इस चीज़ को प्रमोट कर रही है।